ओम साइराम हर हर महादेव आज का रातरी संदेज बाबा कहते हैं सुख दुख जीवन का एक हिस्सा है मेरे बच्चे अगर जीवन में दुख है तो एक दिन सुख भी जरूर आएगा कुछ भी इस जीवन में नियंतरित नहीं है सब कुछ समय के अंसार पदलता जरूर है मैं जानता हूँ आज आप बहुत बुरे दोर से गुजर रहे हो हर तरफ से समस्याओं ने आपको घेर लिया है और मन अशान तो हो उठा है आप हार रहे हो लेकिन अपने बाबा पर विस्वास रखो बाबा परिक्षा उसी बच्चे की लेते हैं जो परिक्षा के योग्या होता है आप बहुत भागयशाली हैं कि बाबा आपकी परिक्षा ले रहे हैं क्योंकि वो आपसे अत्यदिक प्रेम करते हैं आपको ससक्त और मजबूत बनाना चाहते हैं इसलिए वो आपको कड़ी प्रिक्साओं से गुजारते हैं जो अतीद था वो बुरा था अच्छा था उसे भुला देना चाहिए जब तक आप अपने अतीद से बाहर नहीं निकलोगे तो जो खुशियां आपके जीवन में आने वाली हैं उनको कैसे अनभव कर पाओगे क्योंकि जो आप से दूर हो गया है वह आपके पास कभी लौट कर नहीं आएगा लेकिन आपके बाबा उससे भी अच्छा आपको देने वाले हैं अपनी बाबा पर विश्वास रखो जब मन अशांत होता है तो साई चरीतर का परायन करो एक एक लीला को समरण करो और जानो कि आप उस लीला में बाबा के समक्स उपस्थित हैं और सब कुछ आपकी आँखों के सामने हो रहा है फिर आप देखोगे कि आपका मन कैसे सांत होता है और सोने से पहले उदी का तिलक मस्तक पर लगाया करो इसे आपकी अतीत की बुरी यादों से आपको जरूर मुक्ती मिलेगी सदा खुश रहें, सदा जबते रहें ओम साहिराम, हरहर महादेव, शुबरातरी मिले बच्चो